Hello guys, welcome back to another video. आज के वीडियो में बात करेंगे Eastern Railway Apprentice की जो vacancy आई है उसके बारे में। इसमें लगभग 3000 के आसपास vacancy है, जो एग्जैक्ट है वो 2979 के आसपास है और जो कि सात डिवीजन में इसे डिवाइड किया गया है। इसका जो एप्लीकेशन लिंक है वो 11 अप्रैल से एक्टिव हो जाएगा, यानी कि आज के दिन से ही एक्टिव हो जाएगा और आपको एक महीने का टाइम मिलेगा इस फॉर्म को भरने का, यानी कि 10 मई इसकी लास्ट डेट होगी फॉर्म फिलअप करने की। और ये जो फॉर्म है बस ऑनलाइन ही फिल होगा, कोई भी ऑफलाइन इसका फॉर्म नहीं आता है। तो आज के वीडियो में देखेंगे इसकी क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, एज लिमिट क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा और आपको सैलरी कितनी मिलेगी, यानी कि स्टाइपेंड कितनी मिलेगी अप्रेंटिसशिप करते हुए, और आप इसे अप्लाई कैसे कर पाओगे। इसे ऑनलाइन जाके आपको अप्लाई करना पड़ेगा, तो उसका लिंक देखेंगे कि कौन सी वेबसाइट पे आपको जाना है और कैसे अप्लाई करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इसे Subscribe कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड आपको अपडेट मिलने लगेगी।
तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये Eastern Railway का ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है, जो आया है Eastern Railway notification for engagement of act apprenticeship. और यहाँ पर देख सकते हो notification number R R C E R act apprentice 2021 2022। ये इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं। इसका जो नोटिफिकेशन आया था वो 29 मार्च को आया था और opening date and time of online कब से आप अप्लाई कर पाओगे, यानी कि 11 अप्रैल से। और closing date and time of application, जो लास्ट डेट है क्लोजिंग डेट का वो है मई, 10 मई 2022। सो ये इसका कुछ इन्होंने इम्पोर्टेंट डेट दिया है। अभी सभी चीज़ें आपको बता दूंगा कैसे अप्लाई करना है। और इसमें ये शॉर्ट फॉर्म है जो यहाँ पे यूज़ होगा, ये दे रखा है। इसके बाद देखिए कितने डिवीज़न में ये vacancy आई है। सबसे पहला जो डिवीज़न है वो हावड़ा डिवीज़न है, जिसमें यहाँ पर U R, E W S, S C, S T, O O B C और ये टोटल नंबर ऑफ vacancy है और ये पी डब्ल्यू डी की है और यहाँ पे एक्स सर्विसमैन की भी vacancy है। सबसे पहले जो फिटर की इसमें vacancy है उसमें जनरल की 114 है। इसके बाद जो ई डब्ल्यू एस है उनकी 28 है, एस सी कैंडिडेट की 42 है, एस टी की 21 है, ओ बी सी की 76 है और टोटल जो फिटर की vacancy है हावड़ा डिवीज़न में वो है 281। ठीक है, ऐसे ही इसमें वेल्डर की है, मैकेनिक की है, मैकेनिक एम बी डीजल की है, मैकेनिस्ट की है, कारपेंटर, पेंटर, लाइनमैन, वायरमैन और यहाँ पर रेफ्रिजरेटर, एसी मैकेनिक देख सकते हो, इलेक्ट्रीशियन और, और यह है मैकेनिक मशीन। ठीक है, टूल।
और यहाँ पर टोटल इसमें जो हावड़ा डिवीज़न है उसमें बारह पोस्ट है और इसमें क्वालिफिकेशन भी देखेंगे कि इसकी क्या रहेगी। और जो हावड़ा जोन है उसमें लगभग साढ़े छः सौ से भी ज़्यादा पोस्ट है, ठीक है। अब नेक्स्ट डिवीज़न की बात करते हैं, यहाँ पे देख सकते हो लीलुआ वर्कशॉप, इसमें भी ऐसे ही इन्होंने सभी पोस्ट को डिवाइड किया है। उसमें बारह पोस्ट थी, इसमें केवल आठ एट पोस्ट है और इसमें लगभग छः सौ बारह के आसपास पोस्ट है। तो आप इसे भी स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हो, जो भी आपकी vacancy है, जिस भी ट्रेड से आपने किया है वो देख लेना। इसके बाद यहाँ पर सिलदाह डिवीज़न में है जो तीसरी vacancy है, यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले लेना और जो भी आपकी vacancy है उसके अकॉर्डिंग आप देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट डिवीज़न की बात करते हैं, यहाँ पर देख सकते हो फोर्थ जो डिवीज़न है उसमें भी ये vacancy देख सकते हो, इसमें सेवन पोस्ट है टोटल और वन हंड्रेड एट्टी सेवन vacancy है। इसके बाद मालदा डिवीज़न में आप देख लेना, ये सब आप खुद ही स्क्रीनशॉट लेके देख लेना ताकि अभी टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो, वरना काफ़ी लंबी वीडियो बन जाएगी ये। ये जमलपुर वर्कशॉप का है। सो यहाँ पर टोटल सात डिवीज़न में इन्होंने किया है। इसमें रिजर्वेशन भी होगा। अभी एज लिमिट भी देखते हैं क्या क्या होगा। ये पीडब्ल्यूडी का दिया है इन्होंने। अब देखते हैं एज लिमिट क्या रहेगी इसकी। यहाँ पर देख सकते हो एज लिमिट आपकी मिनिमम फिफ्टीन होनी चाहिए और मैक्सिमम ट्वेंटी फोर ईयर होनी चाहिए, ठीक है। और जो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ कैसे आपका काउंट होगा ये दे रखा है, देख लेना। इसके अलावा जो एज रिलैक्सेशन आपको पता है एस सी एस टी को फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन एज रिलैक्सेशन मिलता है, ओ बी सी को थ्री इयर्स का मिलता है। तो उसमें आप ट्वेंटी फोर में ट्वेंटी फोर में प्लस फाइव कर लेना, अगर एस सी एस टी हो ओ बी सी के हो तो प्लस थ्री कर लेना ट्वेंटी फोर में। अब यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देख लो, और यहाँ पे दो टाइप की है। एक तो आपको टेंथ पास होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के, और जो ITI होना चाहिए, ITI पास होना चाहिए, टेंथ प्लस ITI होने चाहिए आप, और ITI आपको एनसीवीटी या एससीवीटी से अप्रूव्ड होना चाहिए, ठीक है। और इसमें एट्थ क्लास की भी है, जो एट्थ प्लस अगर ITI हो फिर भी आज इस फॉर्म को आप भर सकते हो। कुछ पोस्ट एट्थ प्लस ITI की हैं, यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पे टोटल सिक्स टाइप की पोस्ट है जिसमें आप अगर एट्थ प्लस ITI हो फिर भी चल जाएगा, बाकी अगर टेंथ प्लस ITI हो तो सभी भर सकते हो, आपको पता ही है, ठीक है। इसके बाद मेडिकल फिटनेस है, यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हो। अब मोड ऑफ सिलेक्शन कैसे होगा, आपका सिलेक्शन जो है मेरिट बेस्ड हो, मेरिट बेस्ड होगा। टेंथ के मार्क्स लिए जाएंगे और ITI के मार्क्स लिए जाएंगे, दोनों को ऐड करके दो से डिवाइड कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो टेंथ प्लस ITI के मार्क्स लेके दोनों को ऐड कर देंगे आपका परसेंटेज और उसके बाद दो से डिवाइड कर देंगे तो जो भी आपका मेरिट होगा इस तरह तैयार होगा। ऐसे ही जो एट्थ में नंबर है और प्लस ITI में दोनों को ऐड करके डिवाइड कर देंगे तो ऐसे आई आठवीं का भी मेरिट लिस्ट बन जाएगा। यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस है जिसमें जर्नल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के जो मेल कैंडिडेट हैं उन्हें हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट करना है और जितना भी एस सी एस टी और वुमन कैटेगरी हैं, वो चाहे वुमन कैटेगरी चाहे जनरल की हो ई डब्ल्यू एस की एस या फिर O B C S C S T की, सभी के लिए फ्री है। और जो मेल है एस सी एस टी का, उनका भी फ्री होता है ये। यहाँ पर डिटेल है, आप देख लेना एप्लीकेशन फ़ी। अब आप कैसे अप्लाई करोगे, ठीक है? अप्लाई करते समय आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट होंगे वो भी मैं बता दूँगा। देखिए, अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले ये जो वेबसाइट है इनकी officially W W W dot R R C E R dot com, इस पर जाना है आपको और इससे आपको अप्लाई करना है, ठीक है। अभी मैं आपको बता दूँगा कि कैसे जाना है। ये जो डॉक्यूमेंट आपको चाहिए अप्लाई करते हुए, यहाँ पर एक फ़ोटोग्राफ चाहिए स्कैन आपको, स्कैन सिग्नेचर आपका चाहिए, आठवीं दसवीं की आपकी मार्कशीट चाहिए और ITI की आपकी मार्कशीट चाहिए। इसके अलावा जो अगर आप कम्युनिटी सर्टिफिकेट है आपके पास, जैसे S C S T O B C E W S का, तो वो भी चाहिए, और P W D B D अगर कैंडिडेट हो तो उसका भी आपको सर्टिफिकेट चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आपको चाहिए फॉर्म को अप्लाई करते हुए, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या-क्या नहीं करना है एप्लीकेशन फॉर्म भरते हुए। एक तो कैपिटल में आपको सिग्नेचर नहीं करने हैं, ठीक है। उसके अलावा जो ये थंब वगैरह का रूल दे रखा है ये देख लेना आप। ये मेन पॉइंट है जो आपको अप्लाई करते हुए ध्यान रखना है, ऐसा नहीं करना है वरना इनवैलिड एप्लीकेशन हो जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप, डिटेल में इसे पढ़ लेना। वन बाय वन डिस्कस करेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। और यहाँ पर other important term and condition है, यहाँ पर देख सकते हो आप। पहला है the candidate finally engaged will be provided stipend as prescribed rate as per extant provision in Eastern Railway. यानी कि आपको स्टेट आपको पता है इसमें स्टाइपेंड दिया जाता है, सैलरी नहीं दी जाती है। और जो इसमें सैलरी मिलती है यानी कि स्टाइपेंड मिलेगा वो लगभग आठ हज़ार के आसपास मिलता है। जो आप अप्रेंटिस करोगे उसमें आपको आठ हज़ार पर मंथ का सैलरी या स्टाइपेंड आप कह सकते हो वो मिलेगा। बाकी अगर कुछ भी नोटिफिकेशन में चेंज होता है तो आपको मैं बता दूँगा कि कितना स्टाइपेंड मिलेगा, ठीक है। लेकिन इतना ही मिलता है, अगर एवरेज माने तो अप्रेंटिस करते हुए इतना ही मिलता है। कई कई जोन में इससे ज़्यादा ही मिलता है, कुछ में इससे कम भी मिलता है, ठीक है।
यहाँ पर आप देख लेना और क्या क्या नहीं करना है आपको, ये सारा इन्होंने रूल्स वगैरह लिखा है। कास्ट सर्टिफिकेट का फॉर्मेट यहाँ पर देख लो आप, एस सी एस टी हो तो ऐसा होना चाहिए आपका। इसके बाद अगर आप ई डब्ल्यू वो जो ओ बी सी होते हैं उनका फॉर्मेट ऐसा होना चाहिए। तो ऐसा कुछ होता है इनका। बाकी अब आपको मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाके दिखा देता हूँ जो इन्होंने ये बताया है, W W W dot R R C E R dot com. इस पर चलते हैं। सो, जैसा कि आपको बताया आज 11 अप्रैल है और आज के दिन से ही ये फॉर्म अप्लाई स्टार्ट होना शुरू हो जाना चाहिए। एक बार नेट ऑन कर लूँ मैं, लेकिन अभी भी इनकी जो वेबसाइट है उस पर ऐसा कुछ शो नहीं हो रहा है। W W W dot R R C E R dot com. इस पर अब जब आप इसे सर्च करोगे तो ऐसा लिंक ओपन होकर आएगा आप पे। यहाँ पर देख सकते हो, यानी कि अभी ये लिंक एक्टिव नहीं हुआ है। बाकी मैं आपको Eastern Railway का भी जो वेबसाइट है उस पर भी आपको मैं बता देता हूँ। Eastern Railway Apprentice आप टाइप करना और जो यहाँ पर देख सकते हो ये Eastern Railway का ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पे जाना आप। यहाँ पर देख लो आप होम पे, यहाँ पर देख सकते हो notification and news and update पे जाना और यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर है रिक्रूटमेंट, इस पर क्लिक करना। यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी नई नोटिफिकेशन आती है यहाँ पर शो होता है, लेकिन अभी भी कोई भी लिंक नहीं आया है। तो जब भी कोई भी लिंक आता है इससे रिलेटेड, उम्मीद है कि आज आ जाना चाहिए, क्योंकि आज की डेट है, आपको पता है आज 11 अप्रैल है, तो आज के दिन ही ये लिंक एक्टिव हो जाएगा। तो जब भी लिंक एक्टिव होगा तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप चेक कर लेना, ठीक है। आप इस लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहाँ से आपको लिंक मिलेगा, वहाँ पे जब क्लिक करोगे तो आप अप्लाई कर पाओगे। जब भी एक्टिव होगा तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा। बाकी मैं आपको वीडियो के थ्रू अपडेट भी दे दूंगा, एक शॉर्ट वीडियो बना के। सो आप चैनल को Subscribe कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि अपडेट आपको मिल सके। सो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you guys.